नमस्कार दोस्तों, welcome to study with Sachin sir. चलिए आज की इस वीडियो में हम मॉडल प्रैक्टिस सेट सेवन लेकर आए हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट सीरीज आपके लिए चल रही है। मैंने छः मॉडल प्रैक्टिस सेट आपको दे दिए हैं, जिसमें टॉप फिफ्टी रीजनिंग के क्वेश्चन आपको बताए गए हैं। छहों को कर लीजिए, उसमें आपको 300 रीजनिंग के क्वेश्चन मिल जाएंगे। आज सातवां होने वाला है, इसमें भी 50 क्वेश्चन हम देखेंगे। तो चलिए पहला क्वेश्चन का आंसर बताइए कि उत्तर क्या होगा। चलिए बताइए, पहले विकल्प में, पहले ऑप्शन में कौन सा विकल्प सही होगा। तो अगर हम ध्यान से देखें तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू देखिए, टू जल्दी से बताइए क्वेश्चन नंबर टू में कौन सा विकल्प सही होगा। क्वेश्चन नंबर टू, इसको ध्यान से देखेंगे तो ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, question number three, question number three बताइए भाई, थ्री में कौन सा विकल्प राइट होगा, सोचिए। क्वेश्चन नंबर थ्री में आपका दूसरा विकल्प बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक, क्वेश्चन नंबर फोर बताइए, फोर, फोर में कौन सा ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन नंबर फोर में आपका कौन सा ऑप्शन, चौथा ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव में बताएंगे। फाइव में, फाइव में आपका दूसरा ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स में बताइए भाई कौन सा ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स में, क्वेश्चन नंबर सिक्स में ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन बताइए, क्वेश्चन नंबर सेवन, अगर हम सेवन में ध्यान से देखें तो ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल राइट आंसर होगा। चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा। Question number eight, question number eight देखिए तो क्वेश्चन नंबर एट में कौन सा विकल्प सही होगा, option number four. Question number nine देखिए और बताइए। क्वेश्चन नंबर नाइन में ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल राइट आंसर होगा। Question number ten, ten, ten बताइए भाई, ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल राइट आंसर होगा। आगे की सवाल देखते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन बताइए, क्वेश्चन नंबर इलेवन में बताइए कौन सा विकल्प सही होगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन में कौन सा ऑप्शन सही होगा, ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, बारह, बारह में कौन सा विकल्प सही होगा, आपका दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। तेरह, तेरह में आपका तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। चौदह, चौदह में आपका तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। पंद्रह देखिए, पंद्रह, पंद्रह, पंद्रह भाई, पंद्रह में भी आपका तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक, काफ़ी सिंपल है, आप लगा लिए होंगे, कोई दिक्कत नहीं है। आगे चलते हैं।
चलिए भाई, सोलह, सोलह में कौन सा ऑप्शन सही होगा? क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, कौन सा ऑप्शन सही होगा? एक बार दिमाग लगाइए और फिर बताइए। तो अगर हम ध्यान से देखें तो इसमें आपका पहला ऑप्शन सही होगा। Question number four, seventeen, seventeen में क्या होगा भाई? सत्रह, सत्रह में अगर हम ध्यान से देखें, सत्रह में अगर हम ध्यान से देखें तो सत्रह में आपका ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अठारह देखिए, अठारह, क्वेश्चन नंबर अठारह में आपका तीसरा विकल्प सही होगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, उन्नीस में आपका चौथा ऑप्शन बिल्कुल, सॉरी, चौथा ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, चलिए आगे चलते हैं। बीस, क्वेश्चन नंबर बीस, क्वेश्चन नंबर बीस, क्वेश्चन नंबर बीस, बीस में इसका जो विकल्प दिया है ऊपर दिया गया है, बीस में आपका जो है बीस में पहला ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। Twenty one, question number twenty one बताइए, ट्वेंटी वन में आपका कौन सा विकल्प सही होगा? इसमें आपका चौथा विकल्प सही हो जाएगा। ट्वेंटी टू देखिए, ट्वेंटी टू इसमें भी आपका चौथा ऑप्शन बिल्कुल राइट होगा। ट्वेंटी थ्री देखिए, twenty three, question number twenty three, twenty three में कौन सा विकल्प सही होगा? ट्वेंटी थ्री में आपका ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर में देखते हैं, ट्वेंटी फोर में ऑप्शन नंबर कहाँ दिया है जी? ट्वेंटी फोर में ऑप्शन आगे दिया गया है, तो चलिए आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर में ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी फाइव बताइए एक बार आप, ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव में कौन सा विकल्प सही होगा? ट्वेंटी फाइव में आपका दूसरा विकल्प सही होगा। ठीक है, twenty six, twenty six, twenty six, twenty six में आपका कौन सा विकल्प सही होगा? ट्वेंटी सिक्स में आपका चौथा ऑप्शन सही हो जाएगा। ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन में आपका इसमें भी चौथा ऑप्शन सही होगा। ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा? ट्वेंटी एट में आपका फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। ट्वेंटी नाइन भी बताएंगे आप, twenty nine, twenty nine, twenty nine, twenty nine में भी आपका चौथा ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। थर्टी, थर्टी नंबर बताइए, थर्टी, थर्टी, थर्टी में आपका दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। थर्टी वन, थर्टी वन बताइए, थर्टी वन में आपका कौन सा उत्तर सही होगा? चौथा ऑप्शन। थर्टी टू में कौन सा ऑप्शन सही होगा? थर्टी टू दूसरा विकल्प, थर्टी टू में आपका दूसरा नहीं चौथा विकल्प सही होगा। ठीक, चलिए थर्टी थ्री देखते हैं। थर्टी थ्री, थर्टी थ्री भाई, थर्टी थ्री, थर्टी थ्री भाई, थर्टी थ्री। तो अगर हम ध्यान से देखें तो थर्टी थ्री में आपका चौथा विकल्प सही हो जाएगा। थर्टी फोर, थर्टी फोर बताइए, पहला ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर होगा। थर्टी फाइव बताइए, थर्टी फाइव में आपका पहला ऑप्शन बिल्कुल राइट होगा। आगे चलते हैं, थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन बताइए, इसमें कौन सा विकल्प सही होगा? थर्टी सिक्स को अगर हम ध्यान से देखें तो इसमें आपका दूसरा विकल्प बिल्कुल राइट आंसर होगा। चलिए भाई थर्टी सेवन में बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा। थर्टी सेवन में अगर हम ध्यान से देखें तो इसमें आपका थर्टी सेवन में आपका तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। थर्टी एट, थर्टी एट में कौन सा उत्तर सही होगा? थर्टी एट में आपका चौथा ऑप्शन सही होगा। थर्टी नाइन देखते हैं, thirty nine question number thirty nine, thirty nine में कौन सा विकल्प सही होगा? तो थर्टी नाइन को अगर आप ध्यान से देखें तो इसमें चौथा ऑप्शन सही होगा। ठीक, कागज़ मोड़ने वाला है। फिर उसके बाद हम देखते हैं चालीस नंबर, फोर्टी, इसमें आपका तीसरा ऑप्शन सही होगा। फोर्टी वन बताइए, फोर्टी वन में कौन सा ऑप्शन सही होगा? फोर्टी वन, इसमें आपका तीसरा विकल्प बिल्कुल राइट आंसर होगा। फोर्टी टू, फोर्टी टू में कौन सा विकल्प सही होगा? आपका दूसरा ऑप्शन सही होगा। फोर्टी थ्री में कौन सा सही होगा? फोर्टी थ्री में अगर हम ध्यान से देखें तो आपका चौथा ऑप्शन सही होगा। फोर्टी फोर में कौन सा ऑप्शन सही होगा? फोर्टी फोर में आपका पहला ऑप्शन सही होगा। फोर्टी फाइव में कौन सा सही होगा? फोर्टी फाइव में अगर हम देखें तो चौथा ऑप्शन सही होगा। आगे चलते हैं, forty six, forty seven, forty eight, forty nine, fifty बताइए। फोर्टी सिक्स दूसरा विकल्प सही होगा। फोर्टी सेवन तीसरा विकल्प सही होगा। फोर्टी एट पहला ऑप्शन सही होगा। फोर्टी नाइन पहला ऑप्शन, फिफ्टी पहला ऑप्शन।
तो यहाँ पर रीजनिंग समाप्त हुई। तो आज हमने 50 क्वेश्चन फिर देख लिए। तो आपका मॉडल प्रैक्टिस सेट सेवन समाप्त हो गया। काफ़ी अच्छी अच्छी रीजनिंग थी और काफ़ी अच्छी अच्छी सवालें थी। तो हम अगले वीडियो में मिलेंगे मॉडल प्रैक्टिस सेट एट के साथ। अगले प्रैक्टिस सेट में मिलेंगे, तब तक चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए और सभी प्रैक्टिस सेट का लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहाँ से आप जाकर देख सकते हैं। एंड स्क्रीन में भी वीडियो आ जाएगा, वहाँ से आप जाकर देख सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।